नमस्कार साथियों, मैं Udit Sir आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने pro YouTube channel pro bankers पे। और आज हम चर्चा करेंगे कुछ छोटे से एक वीडियो के बारे में जो कि ये monetary policy review का एक इम्पोर्टेंट अपडेट है जो कि कल 5 अप्रैल 2024 को आया था। और ये update Reserve Bank of India के द्वारा अपनी mpc यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा एक, एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जिक्र होता है। आरबीआई इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जिक्र करती है। इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा अभी कल 5 अप्रैल को पहला यानी कि फर्स्ट रिव्यू जो आया हुआ था इस फिस्कल ईयर का, यानी कि इस फाइनेंशियल ईयर 2024-25 जो वित्तीय वर्ष प्रारंभ हो गए, इसका जो first bi monthly review, first bi monthly review अभी कल आया हुआ है बच्चों, याद रखिएगा। यानी कि एक वित्तीय वर्ष में जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की मौद्रिक नीति समिति होती है, इस मौद्रिक नीति समिति के द्वारा कुल एक वर्ष में 6 बार ऐसे रिव्यू आते और यह रिव्यू पहला अभी अप्रैल का आया हुआ है, यानी कि अप्रैल के बाद फिर ये जून में आएगा और फिर ये अगस्त में आएगा, फिर ये आपका अक्टूबर मंथ में आएगा, दिसंबर में, फिर इसके अलावा फरवरी मंथ में आएगा। तो ऐसा करके कुल वर्ष भर में ये यानी कि एक कंप्लीट वित्तीय वर्ष में 6 बार रिव्यू आता है और इस रिव्यू के अंतर्गत पहली बार यह रिव्यू वित्तीय वर्ष 2024-25 का आया हुआ है। और मैंने आपको इसके पहले जो video monetary policy का जो पार्ट फर्स्ट वीडियो था उसमें आपको बताया था कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का यह रिव्यू जो होता है ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ही इस रिव्यू को जारी करती है। इस रिव्यू को जारी करने का जो उद्देश्य है वो यही है क्लास की जो इन्फ्लेशन रेट होती है यानी कि मुद्रास्फीति होती है, उस मुद्रास्फीति को रेगुलेट करना, अनएम्प्लॉयमेंट को बैलेंस करना, यानी कि जो देश में जो हमारे अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल करना, उसको कम करना, और साथ-साथ ये जो ग्रोथ रेट होती है उसको कहीं ना कहीं फोकस करने की बात होती है। तो अभी रिसेंटली कल 6 सदस्यीय जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का रिव्यू मुंबई से रिले किया गया और इस पूरी कमेटी के जो हेड रहे जिनका नाम श्री शक्तिकांत दास जी है, जो वर्तमान में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के 25वें गवर्नर साहब हैं, इनके द्वारा ये रिव्यू जारी किया गया था। और रिव्यू जारी करने के बाद जो एनालिसिस किया गया इस पूरे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा, और जब ये स्टेटमेंट खत्म हो गए सारे, तो इन्होंने ऐसा एक स्टेटमेंट ड्रॉ किया। इन्होंने ऐसा बोला कि जो 2 month ago the elephant in the room was inflation, यानी कि इनके द्वारा कहने का मतलब ये था कि जो एलिफेंट मतलब हाथी जो रूम में था वो एक प्रकार का इन्फ्लेशन था, and that elephant has now gone for a walk, यानी कि अब ये कहीं ना कहीं जा चुका है। In the forest and we hope it remain there, यानी कि हम ये आशा करते हैं कि ये जो एलिफेंट यानी कि इन्फ्लेशन है, मुद्रास्फीति है, वो वहीं पे रहे। Shaktikanta Das officially said while announcing the decision of the monetary policy committee. तो ये जो आप देख रहे हैं ना स्टेटमेंट कि इन्होंने कहने कि ये इन्फ्लेशन को एक हाथी के रूप में करार किया कि अब अब तक जो हाथी यानी कि इन्फ्लेशन रूम के अंदर था, ये देश के अंदर था, अब कहीं ना कहीं ये कुछ हद तक इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ चुकी है। तो ये कहीं ना कहीं एक बड़ा स्टेटमेंट रहा जा करके इन्फ्लेशन के मायने के अंतर्गत। और इस इस पूरे स्टेटमेंट का दायरा यही रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पिछले एक वर्ष से, यानी कि 12 महीने की बात करते हैं अगर, पिछले एक वर्ष से लगातार अपनी पॉलिसी रेट में कीप कांस्टेंट ही किया हुआ है, मतलब कोई भी इजाफा नहीं किया हुआ है। जो पहले रेपो रेट चल रही थी पॉलिसी रेट 6.5 परसेंट, वही पॉलिसी रेट रिमेन कांस्टेंट रखी हुई है। इसका मतलब ये होता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पिछले 12 महीने में अपनी टाइटनिंग मॉनेटरी पॉलिसी को कांस्टेंट रखा है, टाइटनिंग मॉनेटरी पॉलिसी को यानी कि सख्त मौद्रिक नीति को रिमेन रखा हुआ है। तो देखते हैं क्या कुछ इसमें मेंटेन किया गया, मेंशन किया गया। The on the basis of assessment of the current evolving macro economics, मतलब क्या हो जाएगा, वृहद अर्थव्यवस्था के सिचुएशन के अंतर्गत the monetary policy committee at its meeting today April 5 2024, यानी कि मैंने जो कंटेंट उठाया वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने ये सारा कंटेंट उठाया हुआ है जो आपके सामने मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, जो कि अप्रैल 2024 में ये फर्स्ट मीटिंग हुई है। Keep the policy rate under the liquidity adjustment facility. बच्चों याद रखिएगा, जो पॉलिसी रेट की बात करी जा रही है वह रेपो रेट कहलाती है। पॉलिसी रेट को याद रखिएगा रेपो रेट बोलते हैं। रेपो रेट को फिलहाल कांस्टेंट रखने की बात करेंगे एट द 6.5 परसेंट, यानी कि साढ़े छह प्रतिशत पे इसको कांस्टेंट बताया गया। Consequently the standing deposit facility, यानी कि जो एसडीएफ है, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी है, rate remain unchange at the 6.25। तो मैं आपको बता दूं क्लास की ये जो एसडीएफ होता है एक ऐसा ब्याज दर कहलाएगा जिसपे वाणिज्यिक बैंक वन डे बेसिस के लिए यानी कि ओवरनाइट बेसिस के लिए अपना सरप्लस पैसा आरबीआई के पास जमा कर सकती है, और इस पे जो ब्याज दर मिलेगा वाणिज्यिक बैंकों को वह तो पॉइंट टू फाइव परसेंट कम ही मिलेगा रेपो रेट से। तो ये 6.25 है, है ना, पॉइंट टू फाइव परसेंट कम मिलेगा किससे, रेपो रेट से, तो मतलब 6.25 है ये, इसी याद रखिएगा। तो एसडीएफ की वैल्यू जो है वो 6.25 परसेंट है। And the according to the repo rate MSF भी याद रखिएगा 6.75 यानी कि एमएसएफ 6.75 है। अगर रेपो रेट की आपकी कांस्टेंट रखिएगी तो एमएसएफ में कोई चेंज नहीं होगा, एसडीएफ में कोई चेंज नहीं होगा, बैंक रेट में कोई चेंज नहीं होगा, या रिवर्स रेपो रेट में भी कोई चेंजेस नहीं रहेगा अगर रेपो रेट को कांस्टेंट रखा गया है, क्योंकि ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट हैं वो इनडायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट कहलाएंगे, इनडायरेक्ट एक प्रकार से रेट कहलाएंगे या नीतिगत दरें कहलाएंगी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की।
तो इस सिचुएशन से देखिए मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफिंग करा दूं कि ऐसा क्यों हुआ जा करके, क्या वर्तमान में मुद्रास्फीति का स्थिति रही जा करके, या एक्सपेक्टेशन क्या किया गया, ये जानने की कोशिश करते हैं हम लोग। तो मैं आपको थोड़ा सा ही बता दूं कि जब भी कभी अगर रेपो रेट की बात करी जा रही है, रेपो रेट को अगर एनालिसिस किया जाएगा तो इसके एनालिसिस के लिए ये ध्यान में रखकर किया जाएगा कि क्या मुद्रास्फीति रहेगी उस वित्तीय वर्ष में, मुद्रास्फीति का क्या प्रोजेक्शन रहेगा और क्या रहेगी फिलहाल ग्रोथ रेट, यानी कि मार्केट में यानी भारत में क्या ग्रोथ रेट रहेगा, इसके प्रोजेक्शन के रिगार्डिंग बात की जाती है। और साथ ही साथ ये भी बात की जाती है कि अनएम्प्लॉयमेंट या बेरोजगारी को कितनी हद तक कम किया जाए या रोजगार को कितना बढ़ाया जाए। तो इन सारे तीन पॉइंट्स को लेकर के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया प्रत्येक दो महीने में यानी कि टू मंथ में इसका रिव्यू करती है, इसको एनालिसिस करती है कि मार्केट में क्या नीड है, क्या नीड नहीं है, लोन को कितना आ, <clears throat> मात्रा में देना चाहिए मार्केट में। एक्चुअली आपको सरल भाषा में बता दूं कि जो रेपो रेट होता है ना, ये भी जानना बहुत जरूरी है। अब तक आपने जैसे इसको शायद मैंने डिस्कस नहीं किया है, मॉनेटरी पॉलिसी के पार्ट टू में मैं जरूरी डिस्कस करूंगा। रेपो रेट एक ऐसी ब्याज दर कहलाएगी, यानी कि एक प्रकार से पॉलिसी रेट कहलाएगी, जिस पर समस्त वाणिज्यिक बैंक है, यानी कि जो वित्तीय संस्थान होते हैं, वाणिज्यिक बैंक होती हैं, वो आरबीआई से शॉर्ट टर्म के लिए अपनी कोलेटरल सिक्योरिटीज के बिहाफ में लोन लेती हैं। अल्प समय के लिए मतलब हो जाएगा कि ये अप टू 90 डेज तक पैसा ले सकते हैं। अगर ये ब्याज दर ज़्यादा हो जाएगा तो वाणिज्यिक बैंकों को ज़्यादा कहीं ना कहीं बर्डन पड़ेगा, ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा तो वो महंगा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे पैसा उठाएंगी कमर्शियल बैंक आरबीआई से। तो अगर इनको महंगा पैसा मिलेगा तो पब्लिक को भी ये महंगा पैसा देंगी, जिसकी वजह से लोगों की लोन की डिमांड कम हो जाएगी। और जब लोन की डिमांड कम होगी मतलब ये कि मार्केट में पैसा कम जाएगा, मार्केट में पैसा कम जाएगा तो इससे ये पता चल पाएगा कि कहीं ना कहीं मार्केट में ग्रोथ कम होगा। ठीक है, मार्केट में ग्रोथ कम होगा, डिमांड कम होगा, तो हो सकता है इस वजह से गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस भी क्या हो जाए क्लास, कम हो जाए। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रेट है जिसको reserve bank of India repo rate बोलती है। और इस रेपो रेट को ही छह सदस्यीय जो मीटिंग होती है, छह सदस्यीय जो कमेटी होती है, वो फिलहाल एनालिसिस करती है इसमें। अब देखिए छह सदस्यीय मीटिंग में होता है क्या है कि अगर छह मेंबर्स में से पांच मेंबर्स इस चीज को कहने की कैरी ऑन कराते हैं तो इसको इम्प्लीमेंट मार्केट में किया जाएगा। जैसे अभी क्या हुआ, ये स्टडी यानी कि पांच अप्रैल को, जिसमें से शक्तिकांत दास जी, आशिमा गोयल और शशांक भिड़े, ये जो पर्सनालिटी थे, शशांक भिड़े, आशिमा गोयल और इसके अलावा जो एमडी पात्रा जी, राजीव राजन और इसके अलावा आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर साहब, ये पांचों मेंबर्स ने ऐसा बोला कि भाई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपनी पॉलिसी रेट को कांस्टेंट रखे, लेकिन इसके अगेंस्ट में जो स्टेटमेंट ड्रॉ किया हुआ था जयंत वर्मा जी ने किया हुआ था कि भाई हम चाहते हैं कि रेपो रेट को न्यूट्रल किया जाए, मतलब रेपो रेट को डिक्रीज किया जाए, कम किया जाए, जिसकी वजह से लोन सस्ते हों।
तो एक एक ऐसे प्रोजेक्शन में ऐसा बताया भी गया हुआ था, करीब वन वीक पहले की बात है, जो अंतर्राष्ट्रीय ग्लोबल रेटिंग एजेंसी होती है आपकी, इसको एस एंड पी बोलते हैं, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स बोलते हैं, उसने ऐसा प्रोजेक्शन किया हुआ था कि आगामी छह महीने में, यानी कि अप्रैल से लेकर के सितंबर महीने तक Reserve Bank of India most probability हो सकता है कि अपनी रेपो रेट में, यानी कि इस ब्याज दर पे 0.75, यानी कि इसको कहीं ना कहीं 75 बेसिस पॉइंट या 0.75% रिड्यूस कर सकती है। ऐसा एक्सपेक्टेशन किया है किसने? एक ग्लोबल रेटिंग एजेंसी जिसका नाम है बच्चों याद रखिएगा S and P, Standard and Poor's. मैं इधर लिख दे रहा हूँ S and P, Standard and Poor's एक रेटिंग एजेंसी है, ठीक है, जिसने ऐसा बोला हुआ था कि ऐसा हो सकता है, लेकिन उसने ये नहीं बोला था कि अप्रैल में ऐसा होगा, सितंबर के आसपास कम कर सकता है, ऐसा अनुमान है। तो अब देखिए ऐसा क्यों हुआ जाकर के इसको क्यों कांस्टेंट करना पड़ा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को अब तक, ये भी आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कुछ आगे क्या स्लाइड में मेंशन किया गया। The MPC also decide the remain focused on withdraw of accommodation to ensure the inflation progressively aligned to target. मतलब क्या हो जाएगा कि ज्यादा जो सुविधाएं हैं एकोमोडेशन या फिर कह सकते हैं कि ज्यादा जो अलाउंसेज हैं या कहीं ना कहीं ज्यादा जो बेनिफिट हैं कैश के फॉर्म में, इसको कहीं ना कहीं विड्रॉ किया जाए और इन्फ्लेशन को कहीं ना कहीं प्रोग्रेसिव इन्फ्लेशन को अलग किया जाए एंड यानी कि इन्फ्लेशन टारगेट को कहीं ना कहीं अलाइन किया जाए। अलाइन का मतलब एक प्रकार से जोड़ना होता है जो टारगेट इन्फ्लेशन का है। अब देखिए इन्फ्लेशन का टारगेट क्या होता है ये भी मैं आपको बता दूं। The decisions are consonance with the objective of achieving the medium term target for the consumer price index. याद रखिएगा जो ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की बात करी जा रही है, इसका मतलब हो जाएगा कि ये एक प्रकार की एक ऐसी मुद्रास्फीति कहलाएगी जिसको बोला जाएगा खुदरा मुद्रा स्फीति। मतलब अगर आपके सामने अगर सीपीआई की बात करी जाए तो आपको ये बात समझनी चाहिए कि इसको रिटेल इन्फ्लेशन बोला जाएगा। It is a retail inflation, या एक ऐसी मुद्रास्फीति जो उपभोक्ता के अंतर्गत मुद्रास्फीति, मतलब जो वस्तुएं हम यूटिलाइज करते हैं, ठीक है ना, उन वस्तुओं के अंतर्गत जो खाद्य पदार्थ या फिर एनर्जी की गुड्स वगैरह होती हैं, इन सबको मिला करके जो इन्फ्लेशन होती है सीपीआई, यानी कि उपभोक्ताओं के अंतर्गत जो गुड्स एंड सर्विस को इस्तेमाल करते हैं उसके अंतर्गत मुद्रास्फीति का जो वहां पर टारगेट्स है क्लास याद रखिएगा वो चार परसेंट है। और इसमें जो अपर टॉलरेंस की बात करी गई है, यानी कि इसमें जो अपर टॉलरेंस की बात करी गई ये plus two lower tolerance minus two, मतलब क्या इसका हो जाएगा कि ये चार परसेंट की बात अगर करी गई है तो चार प्लस दो बराबर छह भी लगभग बेटर रहेगा, चार माइनस दो बराबर दो भी बेटर रहेगा। मतलब हो जाएगा ये कि सीपीआई इन्फ्लेशन भारत में मैक्सिमम छह तक रहे तो ये टॉलरेंसेबल है अराउंड, है ना, आरबीआई ऐसा बोलता है। और अगर ये दो तक जा रही तो लगभग काफी तक ये आइडियल इन्फ्लेशन कहलाएगी किसी भी डेवलपिंग नेशन के लिए, ठीक है, क्योंकि India is a developing nation. और अगर ये जीरो से तीन प्रतिशत तक की मुद्रास्फीति में कोई भी कंट्री का अगर इन्फ्लेशन रहता है तो इसको कहने के बोला जाएगा कि कंट्री कहने के वो डेवलप नेशन में। तो अगर इंडिया अगर दो प्रतिशत मुद्रास्फीति को फेस करेगा तो मतलब इंडिया कहने के आइडियल कंट्रीज के रूप में या डेवलप नेशन के रूप में जानना के लिए कहने के आगे बढ़ेगा। तो ये चीज याद रखिएगा, इसमें जो स्पेसिफिक मुद्रास्फीति की बात करेगी वो चार परसेंट यानी कि फोर परसेंट की ही बात करेगी इसमें, ठीक है, चार परसेंट, जिसमें से अपर टॉलरेंस दो परसेंट, लोअर टॉलरेंस दो परसेंट, यानी कि चार प्लस दो छह या फिर चार माइनस दो दो परसेंट, ठीक है ना। अब इसमें देखिए टारगेट्स की बात करें कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए जो मुद्रास्फीति का एक्सपेक्टेशन किया गया है, कितनी मुद्रास्फीति हो सकती है, वो क्लास याद रखिएगा जो प्रोजेक्शन आरबीआई ने किया हुआ है वो साढ़े चार प्रतिशत किया हुआ है, four point five percent expectation किया हुआ है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कि भाई साढ़े चार प्रतिशत इस वित्तीय वर्ष में पूरे रहने की उम्मीदें बताई गई कि साढ़े चार परसेंट मुद्रास्फीति रहेगी, जिसमें से Q1 में 4.9 परसेंट, मतलब Q1 का मतलब क्या हो जाएगा बच्चों, what is meaning about the this Q1, Q1 का मतलब हो जाएगा जो आपका अप्रैल मई जून है उसको क्वार्टरली फर्स्ट बोला जाएगा। Q2 3.8, जून जुलाई अगस्त तक 3.8, फिर इसके बाद Q3 में सितंबर अक्टूबर नवंबर तक आपका रहेगी आपकी एट the 4.6 percent, फिर इसके बाद फिर आपका ये दिसंबर जनवरी फरवरी तक रहेगा आपका क्लास यहाँ पर 4.5 परसेंट। तो पूरा यानी कि इस पूरे फिस्कल ईयर के लिए 4.5 परसेंट का इन्फ्लेशन का टारगेट मेंशन किया गया। और इसके अलावा देखिए ये भी बोला गया है कि हमारे यहाँ पे जो हेडलाइन इन्फ्लेशन है वो 5.1 परसेंट ड्यूरिंग द जनवरी फरवरी 2024, मतलब ये कि हमारे यहाँ पे जो मुद्रास्फीति जो हेडलाइन इन्फ्लेशन रही जाकर के वो अराउंड 5.1 परसेंट रही जाकर के, यानी कि अब आपको ये भी पता होना चाहिए बच्चों की हेडलाइन इन्फ्लेशन क्या होती है, what is the meaning about the headline inflation. इसको हम एक प्रकार से कहा जाएगा कि ये एक प्रकार से ऐसी इन्फ्लेशन है जो रॉ इन्फ्लेशन बोल सकते हैं, यानी कि ओवरऑल इन्फ्लेशन। इसको बोला जाएगा बच्चों एक प्रकार से ओवरऑल इन्फ्लेशन, कंप्लीट इन्फ्लेशन जिसको बोला जाएगा, जिसको बोला जाएगा बच्चों हेडलाइन इन्फ्लेशन, यानी कि जो मुद्रास्फीति हम लोग फेस कर रहे होते हैं इसको बोला जाएगा हेडलाइन इन्फ्लेशन, जो कि 5.1 परसेंट तक बताई गई है। इसी के अनुसार बच्चों याद रखिएगा कि ये मुद्रास्फीति दिसंबर मंथ में 5.7 परसेंट रही, मतलब दिसंबर से मुद्रास्फीति कम होकर के 5.1 पे आ चुकी थी फरवरी मंथ में। और इसके अलावा ये भी बताया गया क्लास याद रखिएगा कि जिसमें जो कोर इन्फ्लेशन रही, यानी कि जो यहाँ पे सीपीआई कोर की बात करेगी, कोर इन्फ्लेशन एक ऐसी इन्फ्लेशन कहलाएगी जिसमें वस्तुओं और सेवाओं के दाम को तो काउंट किया जाएगा, गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस को तो काउंट किया जाएगा, लेकिन उन गुड्स एंड सर्विसेज को नहीं इंक्लूड किया जाएगा जिसमें फूड और एनर्जी की गुड्स मैच करती है। यानी कि कोर इन्फ्लेशन एक ऐसी मुद्रास्फीति कहलाएगी जिसमें हम एक्सक्लूड कर देंगे फूड और फ्यूल वाली चीजों को, यानी कि ऊर्जा एवं खाद्यान्न पदार्थों को हटा करके जो मुद्रास्फीति रहेगी इसको बोला जाएगा कोर इन्फ्लेशन, जिसको ऑब्जर्व किया गया 3.4 परसेंट। तो याद रखिएगा कोर इन्फ्लेशन के 3.4 परसेंट ऑब्जर्व किया गया, हेडलाइन इन्फ्लेशन जो है वो 5.1 इन्फ्लेशन को ऑब्जर्व किया गया। तो ये जो इन्फ्लेशन रेट है कहीं ना कहीं हमारी मीट कर रही है साढ़े चार परसेंट तक के एवरेज व्यू के अंतर्गत, साढ़े चार परसेंट के एवरेज व्यू के अंतर्गत ये मैच कर रही है। तो इस चीज को क्लास याद रखिएगा कि वर्तमान में जो मुद्रास्फीति का टारगेट की बात करी गई वो इन्फ्लेशन 2024-25 में साढ़े चार प्रतिशत, और इसके अलावा अगर हम रियल जीडीपी की बात करते हैं बच्चों, रियल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो वो किया गया सेवन परसेंट, सात प्रतिशत। ठीक है, याद रखिएगा जो रियल जीडीपी की बात करेगी बच्चों वो कितनी करेगी, ये सात प्रतिशत बात करेगी, ये सेवन परसेंट। ये भी टारगेट दिया गया दो हजार चौबीस पच्चीस के लिए। तो साढ़े चार प्रतिशत मुद्रास्फीति का टारगेट चौबीस पच्चीस के लिए, रियल जीडीपी का टारगेट दो हजार चौबीस पच्चीस के लिए साढ़े ओनली सेवन परसेंट दिया गया। और इसमें यह भी मेंशन किया गया कि जो टारगेट्स है पूरे वर्ष भर के लिए मुद्रास्फीति को वो साढ़े चार परसेंट, यानी कि वर्ष भर के लिए मुद्रास्फीति का टारगेट साढ़े चार परसेंट मेंशन किया गया। अब देखिए ये जो आप आपके सामने जो इमेज है इसमें मुद्रास्फीति रिलेटिवली धीरे धीरे क्या हो रही है क्लास, इंक्रीज हो रही है, यानी कि कहीं ना कहीं इस पूरे लिफाफे में कई सारी गुड्स को मेंशन किया गया है, अंगूर मेंशन है, कहीं केला मेंशन है, कहीं मछलियां मेंशन है, कहीं फ्रूट्स वगैरह। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं वो सारी चीजें होती है जिनको हम यूटिलाइज करते हैं और इसी के आधार पर जो मुद्रास्फीति होती है इसको बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन। तो ये सडे जो पांच अप्रैल को रिव्यू आया हुआ है इसमें याद रखिएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी पॉलिसी रेट को कांस्टेंट रखा हुआ है, ठीक है ना, साढ़े चार परसेंट इन्फ्लेशन रेट का टारगेट बताया पूरे वर्ष भर के लिए, जबकि रियल जीडीपी सात प्रतिशत का टारगेट मेंशन किया गया इस वर्ष भर के लिए। रियल जीडीपी एक ऐसी जीडीपी कहलाएगी जिसमें हम मुद्रास्फीति का कैलकुलेशन, मुद्रास्फीति का जो भी मापन किया जाएगा उस मापन के अंतर्गत जब हम जीडीपी को काउंट करेंगे, मतलब ये हो जाएगा कि आधार वर्ष के अंतर्गत जो वस्तुओं सेवाओं के मूल्य होंगे उस पर आधारित जीडीपी होगी, इसको बोलते हैं बच्चों रियल जीडीपी, ठीक है ना। नॉमिनल जीडीपी का मतलब हो जाएगा जो करंट प्राइस पर जीडीपी आएगी, इसको बोला जाएगा नॉमिनल जीडीपी। रियल जीडीपी का मतलब क्या हो जाएगा, जो बेस ईयर बेस्ड यानी कि आधार वर्ष आधारित मुद्रास्फीति के तौर पे जो वस्तुओं सेवाओं के दाम काउंट किए जाएंगे, इसको बोला जाएगा रियल जीडीपी। तो यही डिफरेंस मेनली है रियल जीडीपी और नॉमिनल जीडीपी में। रियल जीडीपी में बेस ईयर वाइज जो गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस होंगे उसको जीडीपी में कन्वर्ट किया जाएगा। अब देखिए थोड़ा सा मैं बता दूं आपको कि जीडीपी होता क्या है। एक्चुअली जीडीपी का मतलब हो जाएगा कि किसी भी देश की डोमेस्टिक टेरिटरी में, घरेलू सीमा में उस देश के निवासियों द्वारा, चाहे वो इंडियंस हो चाहे वो फॉरेनर्स हो, एक वित्तीय वर्ष में जो भी प्रोडक्शन होगा उस प्रोडक्शन का जो मॉनेटरी वैल्यू होगी, बाजार में जो उसको बेचा जा रहा है, उसी सभी का समेशन जो कहलाएगा, यानी कि जो इसका एडिशन कहलाएगा, जो मॉनेटरी वैल्यू का योग होगा, वो कहलाएगा आपका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। मतलब ये घरेलू सीमा में सारा प्रोडक्शन होना चाहिए। तो जब बेस ईयर आधारित जो प्रोडक्शन को हम काउंट करेंगे, बेस ईयर आधारित जो मूल्य को देखेंगे, उस पर जो उत्पादन की वैल्यू आएगी, बेस ईयर आधारित उत्पादन की वैल्यू, वो कहलाएगी आपकी जीडीपी। तो बेस ईयर आधारित उत्पादन की वैल्यू जो होगी मुद्रा के मान में, इसको रियल बोलेंगे। करंट रेट पर जो भी वस्तुओं की वैल्यू जीडीपी के अंतर्गत होगी उसको बोला जाएगा नॉमिनल जीडीपी, है ना। तो रियल जीडीपी का सात प्रतिशत टारगेट मेंशन किया गया। अब देखिए doctor Shaktikanta Das, doctor Ashima Goyal, doctor Rajeev Ranjan, doctor Michael Debabrata Patra, Shri Shaktikanta Das, इन सभी लोगों ने क्लास क्या किया हुआ है? शशांक भिड़े, आशिमा गोयल, राजीव रंजन, ठीक है ना, माइकल देवव्रत पात्रा, कितने हो गए? एक दो तीन चार हो गए। और इसके अलावा शक्तिकांत दास, पाँच लोगों ने वोट किया हुआ है कि पॉलिसी रेट को क्या करे क्लास, अनचेंज करें, कोई भी चेंजेस ना किया जाए। जबकि इसमें रिड्यूस, यानी कि डॉक्टर जयंत वर्मा जी ने क्या किया क्लास, कि रिड्यूस किया जाए पॉलिसी रेट को बाय 25 बेसिस पॉइंट। ऑलरेडी मैंने इस बात को मेंशन कर दिए हैं। Taking all these factor into the consideration, the real GDP is projected to 7%. देखिए ऑलरेडी ये बात मैंने आपको बता रखी हुई है, ठीक है। तो याद रखिए इसमें जो रियल जीडीपी का प्रोजेक्शन 7% तक किया गया है। आगामी जो नेक्स्ट ये मॉनेटरी पॉलिसी का रिव्यू आएगा वो आएगा 5 से 7 जून 2024 को, इस बात को याद रखिएगा। और इसके अलावा इस मॉनेटरी पॉलिसी में ये भी बात करेगी, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो गवर्नर साहब होते हैं वो ये भी बता दें कि भाई यूपीआई के माध्यम से क्या ट्रांजैक्शंस की लिमिट रखी जाए, है ना, आईएमपीएस के माध्यम से क्या ट्रांजैक्शन लिमिट को इंक्रीज करें, मतलब ये कुछ मिसलिनियस बातें भी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में हो जाती है ना, ये चीज याद रखिएगा। तो इसमें देखिए उन्होंने बोला हुआ कि आगामी समय में यूपीआई के माध्यम से हम पैसे को सीडीएम मशीन में डिपॉजिट करने की सुविधा को भी लॉन्च करें, जिसकी वजह से भारत में डिजिटल ट्रांजेक्शन को काफी ज्यादा इंपैक्ट पड़े, यानी ज्यादा करके लोग डिजिटल लिटरेसी को सीख सके और लोग और अवेयरनेस हो सके करने की फाइनेंशियली, है ना, ये भी बात बोली गई है। जैसे मैंने अभी रिसेंटली बोला आपको कि आईएमपीएस के माध्यम से कभी-कभी लिमिट को इंक्रीज करने की इंफॉर्मेशन मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में दी जाती है। ये करीब लास्ट ईयर की बात है, इसमें 5 लाख की लिमिट है आईएमपीएस के माध्यम से ट्रांजेक्शन्स करने की, ठीक है ना। अब थोड़ा सा मैं ये गौर करना चाहूंगा, आपको बता दूं कि अभी जैसे रेपो रेट की वैल्यू जो अभी रिसेंटली मैंने डिस्कस करी हुई है कि रेपो रेट 6.5% रखा हुआ है, इसी के जस्ट पहले ये बात क्लास याद रखिएगा, ये बात है आपकी अप्रैल 2024 की है। अगर इसके पहले अगर हम इसी रेपो रेट को देखते हैं, इसी रेपो रेट को देखते हैं तो ये 6.25 हुआ करती थी बच्चों दिसंबर 2023 में। और फिर जब फरवरी मंथ का आया था, फरवरी 2023 में जब ये छठा रिव्यू आया था इस वित्तीय वर्ष का ना, तेईस चौबीस का, आपका ये बाईस तेईस का, बिल्कुल सही कह रहे हो, बाईस तेईस का जो रिव्यू आया था फरवरी 2023 में, क्योंकि 2023 में तो बाईस तेईस वित्तीय वर्ष चलेगा ना, एक अप्रैल से तेईस चौबीस चला, जो अभी तक खत्म हुआ जा करके, अब चौबीस पच्चीस चल रहा है। तो बाईस तेईस का वित्तीय वर्ष चला था, फरवरी 2023 का समय था उस टाइम पर। उस टाइम पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये देख रही थी कि भाई 6.25 रेपो रेट उस टाइम पे थी, और इसी टाइम पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 25 बेसिस पॉइंट, बीपीएस का मतलब बेसिस पॉइंट, मतलब 0.25% इंक्रीज करके 6.25 किया जा करके। इससे ये मतलब हो जाएगा कि पिछले एक साल से सिर्फ 0.25% ही इजाफा किया गया था आज से 12 महीने पहले, यानी कि एक साल पहले। अब उस टाइम पे मुद्रास्फीति के लेवल लगभग सिक्स टू सेवन परसेंट के आसपास था। उसके पहले अगर हम जाते हैं क्लास 2023 के पहले अगर हम 2022 की बात करते हैं या 2021 की बात करते हैं, तो इस टाइम पे बच्चों क्या था कि मार्केट में पैसे की वैल्यू अचानक से इंक्रीज होने के चांसेस थे। मतलब कोरोना वायरस की बंदी थी जिसकी वजह से मार्केट में सब कुछ प्रोडक्शन खत्म था। अचानक से धीरे धीरे चीज़ों को आगे बढ़ाया गया, उत्पादन क्षमता बढ़ाई गई जा करके। और उस टाइम पे ये भी इंफॉर्मेशन दी गई थी, उस टाइम पे देखा होगा आपने अगर किसी को याद हो कि शक्तिकांत दास जी सितंबर 2020 की बात है, जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर साहब ने रेपो रेट में कमी करी थी, है ना, रेपो रेट में कम कर दिया था, ठीक है ना, और इसके अलावा सीआरआर को भी कम किया था। तो ऐसे करके अचानक से मार्केट में लिक्विडिटी का फ्लो बढ़ा दिया गया। जब लिक्विडिटी का फ्लो बढ़ा दिया गया तो इन्फ्लेशन करीब एक डेढ़ साल के आसपास जो है, यानी कि 22-23 तक, लगभग 22 तक बहुत ज्यादा बढ़ गई, इतनी बढ़ गई। तो अब आरबीआई के सामने चैलेंज हो गया कि इन्फ्लेशन को कम कैसे किया जाए। तब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी पॉलिसी रेट में 2022 से इजाफा करना शुरू किया। पहले कभी ये रेपो रेट 4% हुआ करती थी, है ना, दो हज़ार बीस इक्कीस के आसपास चार परसेंट हुआ करती थी। इसको धीरे धीरे बढ़ा करके पॉइंट टू फाइव इंक्रीज करके, पॉइंट टू फाइव इंक्रीज करके ये बच्चों सवा छह परसेंट यानी कि सिक्स पॉइंट टू फाइव लेकर के आए और बाद में इसको पॉइंट टू फाइव परसेंट बढ़ाया गया। तो मतलब हो जाएगा ये कि जब मुद्रास्फीति मार्केट में बहुत ज्यादा होगी, बहुत ज्यादा मुद्रास्फीति होगी, इंक्रीज होगी, तो reserve bank of India tightening monetary policy launch करेगा, यानी कि रेपो रेट को इंक्रीज करेगा, जिसकी वजह से बाजार, बाजार में एक्स्ट्रा पैसे को रिड्यूस करे, जो भी सरप्लस लिक्विडिटी मार्केट में उसको रिड्यूस करे और बाजार में बैलेंस बना रखे। तो इसलिए लगातार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये देख रही है कि भाई महँगाई को कंट्रोल किया जाए, कंट्रोल किया जाए। इस वजह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पिछले एक साल से जब ये इजाफा होकर के 6.5 हो गया था ना ये, ठीक है ना, ये आपका 6.5 हो गया था फरवरी में, ये ये 6.5 हो गया था, 0.25 बढ़ने के बाद, तब से लगातार उतना ही किया हुआ है। मतलब लोन में जरा सा भी फिलहाल ढील ढाल नहीं किया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, सख्ती बरती हुई है। जैसे अभी इलेक्शन का समय चल रहा है तो कई ऐसे बिजनेस पर्सनालिटी ऐसा एक्सपेक्टेशन कर रहे थे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हो सकता है कि भाई पॉलिसी रेट को कम करे ऐसा, लेकिन इन्होंने ऐसा स्टेटमेंट ड्रॉ किया हुआ था कि भाई अब हाथी जो यानी कि इन्फ्लेशन रूम के अंदर था, अब वो कहीं ना कहीं बाहर जा चुका है, इन्फ्लेशन खत्म हो गया। मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पिछले एक साल से ये प्रैक्टिसाइज कर रहा था कि इन्फ्लेशन को कैसे कम किया जाए। तो बच्चों ये कुछ डीप रिव्यू था, कहीं ना कहीं एनालिसिस था हमारे द्वारा जो आपके सामने ये प्रेजेंट किया गया फर्स्ट बायमंथली मॉनेटरी पॉलिसी का। तो ऐसी तमाम सारी चीज़ें तब बनती है जब आप लगातार कहीं ना कहीं स्टडी करते हो और ये सीखते समझते हो कि एटलीस्ट जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो कैसे मार्केट में ग्रोथ रेट को, एम्प्लॉयमेंट को एंड जो भी इन्फ्लेशन है उसको कैसे बैलेंस करती है और मॉनेटरी पॉलिसी की क्या इंपॉर्टेंस होती है, इन सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं ऑब्जर्वेशन करने के लिए आपको लगातार आरबीआई की वेबसाइट्स वगैरह पे जाते रहना चाहिए और पढ़ते लिखते रहना चाहिए। तो तीन बातें याद रखिएगा, 24-25 के लिए यानी कि 2024-25 के लिए साढ़े चार परसेंट इन्फ्लेशन का टारगेट, 24-25 यानी कि 2024-25 के लिए जो आपका growth rate, GDP growth rate, real GDP वो 7%। इस बार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पॉलिसी रेट को कांस्टेंट रखा हुआ है 6.5%, ठीक है ना। बाकी जितने भी आपके ये जितने भी आपके ये ये सीआरआर की बात करते हैं, एसएलआर की बात करते हैं, तो सीआरआर आपका रिक्वायर्ड रिजर्व कहलाएगा जो कि साढ़े चार परसेंट है और ये एसएलआर अठारह परसेंट है, याद रखिएगा एटीन परसेंट है। रेपो रेट आपको ऑलरेडी मैंने बता दिया है कि ये सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट है। रिवर्स रेपो रेट ये आपका three point three five percent है, काफी लंबे समय इसको कांस्टेंट रखा गया। इसी प्रकार से बैंक रेट जो आपका वो six point seven five percent है। एमएसएफ जो है वो बच्चों याद रखिएगा मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जिसको बोला जाता है एमएसएफ, एमएसएफ ये repo rate six point, it is a bank rate, it is a bank rate है ना, it is a bank rate. ये आपका रिवर्स रेपो रेट है, ये आपकी बैंक रेट है और ये आपका एमएसएफ रेट है, एमएसएफ रेट ये भी six point seven five percent है। तो ये जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये सारे इंस्ट्रूमेंट आपके क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स के रिगार्डिंग जो इनडायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट हैं और ये सारे रिक्वायर्ड रिजर्व कहलाएँगे, इनको बोला जाएगा बच्चों रिक्वायर्ड रिजर्व, जो कि डायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट के पार्ट कहलाएँगे, ठीक है ना। तो ये सारा रिव्यू याद रखिएगा, ये सारा रिव्यू है as on first, sorry not the first April, it is fifth of April, यानी कि 5 अप्रैल 2024 के अंतर्गत ये डेटा आपके सामने रिप्रेजेंट किया है, जो फर्स्ट बाय मंथली मॉनेटरी पॉलिसी का डेटा है। रेपो रेट जो आपका 6.5 percent, reverse repo rate 3.35 percent, bank rate 6.75 percent, MSF rate 6.75 percent. आगामी मॉनेटरी पॉलिसी के पार्ट टू सेशन में हम लोग सीखेंगे कि ये चीजें क्या होती हैं और साथ साथ ये भी सीखेंगे कि ओपन मार्केट ऑपरेशन, एमएसएस और एलएएफ की इंपॉर्टेंस क्या होती है, ठीक है। तो आप लोग पढ़ करके आएंगे सारी चीजें। मिलते अपने नेक्स्ट सेशन में। आई होप आप सभी लोगों ने इस पूरे सेशन को बहुत प्रॉपर तरीके से देखा होगा और कभी भी मॉनेटरी पॉलिसी में कोई भी लूपहोल्स आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इन तमाम सारी जानकारी के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ, यानी कि Udit Sir के साथ प्रो बैंकर्स पे। Thank you all, thank you.